दोस्तो शारू खान की अगली फिलम फराखान के साथ आने वाली है और शारू खान इन दिनों फराखान से मुलाकातें भी कर रहे हैं और बताया जा रहा है कि इस बार शारू खान फराखान की एक्शन मुवी में काम करने के लिए तैयार है और जो स्क्रिप्ट फराखान ने शारू खान के साथ शेर की है वो काफी खतरनाक एक्शन मुवी की स्क्रिप्ट है और शारू खान को स्क्रिप्ट काफी ज्यादा पसंद आ गई है और बहुत जल्द शारू खान एक्शन मुवी की अनॉस्मेंट भी करने वाले है और इस मुवी का बजट 500 किरोड बताया जा और वहीं कुछ मीडिया न्यूज के अकार्डिंग बताया जा रहा है कि शारू खान लोकेश कंगराज की पैंथर मूवी को भी साइन कर चुके है और शारू खान लोकेश के साथ मिलकर पैंथर को भी डेफिनिटली बनाएंगे और पूरी दुनिया में पैंथर का क्रेज भी क शारू खान इंडिया के पहले एक्टर हैं जिन्नोंने एक साल में 2.500 किरोड का कलेक्शन किया है और ये एक वर्ल्ड रिकॉर्ड माना जा रहा है जो के आज तक किसी ने नहीं बनाया था शारू खान ने जो कहानी पथान से शिरू की थी वो डंकी के साथ समाप्त हो गई है और शारू खान ने जो बोला था वो सब कुछ करके दिखाया है और जो पथान के टाइम शारू खान की बुराई कर रहे थे उनके मूँ पर शारू ने कमाचा मारा है और वर्ल्ड रिकॉर्ड बना कर ये प्रूफ किया है कि शारू खान डिरेक्टर एटली कुमार के बाद लोकेश कंगराज के साथ मिलकर पेंथर मूवी बना रहे हैं जो के आने वाले समय में और भी बड़े-बड़े रिकॉर्ड क्रियेट करेगी जिसको कोई भी तोड नहीं पाएगा शारू खान पूरी दुनिया के बादशा है और उन्होंने जो मूवी बनाई है वो लोग आ अच्छे फ्रेंड हो तो हमारे चेनल FFU को सब्सक्राइब कर दो ताके आपको शारू खान की अपकमिंग सारी मूवी की अपडेट्स मिलती है धन्यवाद